जग जाहिर है कि Congress लगातार इस देश में राष्ट्र विरोधी, हिंदू विरोधी, सनातन विरोधी काम भी कर रही है और उनको शरण भी दे रही है। और आज आचार्य जी के बोलने के बाद Congress की बिल्ली थैले से बाहर आई। रही बात राहुल गांधी आए या प्रियंका गांधी, राहुल की जगह प्रियंका गांधी का नाम लेना ही अपने आप में Congress के लिए सेल्फ गोल है, क्योंकि Congress के पास ना नीति है ना नेता है। ये तो केवल वंशवादी जो खोखला पेड़ हो चुका है उसके लोग हैं, क्योंकि इनको बचपन से ही इनकी नैनी से लेकर नर्सरी टीचर हो या कॉलेज के प्रोफेसर हो, हर एक ने इनको प्रधानमंत्री के रूप में ही कहा है और इन्होंने भी दुनिया को हरा हरा देखा है। ना देश की समस्याओं की जानकारी, ना ही देश की गरीबी और गरीबी से लड़ने की जानकारी। केवल व केवल पालने से प्रधानमंत्री बनने की ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार सुनकर ये बड़े हुए हैं। इसलिए इनके माध्यम से देश में कहीं भला नहीं होने वाला और पूरा देश इनके विरोध में है। देश Congress को आने वाले 100 साल भी सत्ता नहीं देने को तैयार। असंवैधानिक व गैर कानूनी है। Congress शुरू से ही छद्म धर्म निरपेक्षता और वोट बैंक की राजनीति करती आ रही है। भारत का संविधान ही जब धर्म के आधार पर आरक्षण का विरोध करता है तो आप केवल वोट बैंक के लिए बांटने का काम कर रहे हैं। केटीआर हो परिवार हो या गांधी नेहरू परिवार हो या ओवैसी, ये तीनों परिवार मिलकर पिछले 10 साल से सरकार चला रहे हैं और तीनों की कोशिश है कि एससी दलित बंधुओं की, ओबीसी बंधुओं के अधिकारों को, आरक्षण को छीनकर इनके वोट बैंक की बलि पर चढ़ा दिया जाए। भाजपा ऐसा कभी होने नहीं देगी। हम कभी गैर कानूनी, गैर संवैधानिक नहीं होने देंगे और हमारी सोच है सबका साथ, सबका विकास, सबको अवसर मिलने चाहिए, सबको आगे लाना चाहिए। लगभग 1700 करोड़ रुपया पंजाब को पराली जलाने से रोकने के लिए दिया जा चुका है, लेकिन दुर्भाग्य है कि आम आदमी पार्टी की सरकार चाहे पंजाब में है चाहे दिल्ली में है, उन्हें पॉल्यूशन रोकने में कोई इंटरेस्ट नहीं है। केवल व केवल व केवल सत्ता लिप्सा और झूठी फोटोबाजी के कारण आज सभी जगह पर स्कीम्स फेल हो रही है। 1700 करोड़ रुपया किसानों को पराली की जगह कैसे उसका उपयोग हो सकता है, कैसे पराली को निकाला जा सकता है, जलाने की बजाय वो कैसे साधन बन सकती हैं, उसकी बजाय उन्होंने इसका प्रयोग अपने सत्ता की लिप्सा में किया और आज पूरा दिल्ली व पंजाब एक गैस चैम्बर बन गया। दुखद है, घोर निंदनीय है, रक्षक ही भक्षक बन गए और किस तरह लॉ एंड ऑर्डर वहां का चल रहा है, ये इसका सबसे बड़ा उदाहरण है। राजस्थान की पीड़ा पर, वहां हो रहे बलात्कारों पर, मैं लड़की हूं, मैं लड़ सकती हूं, ये कहने वाली प्रियंका गांधी जी रहस्य में चुप्पी में क्यों है?